नमस्कार, ये Dharma Rahasya है और मैं DR.RAJEEVNisprih आपसे बात कर रहा हूँ अपने चैनल Dharma Rahasya with DR.RAJEEVNisprih के माध्यम से। कुछ लोगों के प्रश्न सुझाव के रूप में आए कि आप ध्यान पर एक वीडियो बनाएँ। पहली बात तो यह है कि जो लोग मंत्रों पर अधिक विश्वास करते हैं, जो मंत्र जप में अधिक रुचि रखते हैं या मंत्र जप करते हैं या कोई विधि विधान करते हैं, कोई कर्मकांड करते हैं, कोई साधना करते हैं या किसी इष्ट को मान करके उसकी भक्ति भाव से आराधना अर्चना करते हैं, तो जो भक्ति मार्ग है वो स्वयं अपने आप में एक इतना बड़ा मार्ग है कि उसमें फिर ध्यान में उतरने की आवश्यकता नहीं है, वो अपने आप में ध्यान की कमी को पूरा करता है। लेकिन कई बार कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका मार्ग न तो भक्ति मार्ग है न दूसरा ही कोई मार्ग है। वो ध्यान में उतरना चाहते हैं, मंत्र जब भी वो नहीं कर सकते या कोई नियम नहीं कर सकते। उन लोगों के लिए मैं कुछ ध्यान पर चर्चा करूँगा इस वीडियो में। पहली बात तो यह समझ लें कि जिन व्यक्तियों का हृदय अत्यधिक विचारों से, अत्यधिक नकारात्मकता से, अत्यधिक व्यस्तताओं से, अत्यधिक धनोपार्जन के लिए की जाने वाली भागदौड़ से या अत्यधिक महत्वाकांक्षाओं से अगर भरा हुआ हृदय है तो सुनकर आपको खराब लग सकता है, लेकिन वो लोग ध्यान के बारे में सोचना बंद कर दें। वो लोग ध्यान के बारे में कोई बात न करें तो वही उचित रहेगा, क्योंकि ध्यान किया नहीं जाता, हो जाता है। ध्यान कोई ऐसी चीज नहीं है जिसके लिए आप आयोजन करेंगे, जिसके लिए आप कोई मंच लगाकर प्रतीक्षा करेंगे, कोई पालथी आसन लगाकर प्रतीक्षा करेंगे। जहाँ आपने आयोजन करना प्रारंभ किया, जहाँ आपने प्रचार करना प्रारंभ किया, ध्यान आपसे बहुत दूर हो जाएगा। आप भी ध्यान से बहुत दूर हो जाएँगे। ध्यान तो एकांत क्षणों में सहसा उतरने वाली एक ऐसी सुख की किरण है जो आपके अंतस को भिगो देती है। इसलिए कोई आयोजन न करें, कोई कर्म कांड न करें। बस यूँ ही जिस क्षण, जिस दिन आपका मन प्रफुल्ल हो, आपका मन हर्षित हो, आपका मन व्यथित न हो, आपका मन दुखी न हो, ऐसे क्षणों में बैठ जाएँ कहीं एकांत में और सिर्फ़ अपनी श्वास पर ध्यान केंद्रित कर लें। ध्यान शब्द भी न बोलें, सिर्फ़ अपनी श्वासों को देखते रहें। ये श्वास अंदर गई, बाहर आई, फिर अंदर गई, फिर बाहर आई। एक चक्र है। एक चक्र जो आपको इस संपूर्ण वातावरण से, इस संपूर्ण ब्रह्मांड से जोड़े हुआ है। इस शरीर को, इस स्थूल शरीर को और स्थूल शरीर के साथ साथ अंदर के भीतर के सूक्ष्म शरीरों को भी इस श्वास के माध्यम से संपूर्ण सृष्टि से, संपूर्ण ब्रह्मांड से जो चक्र जोड़े हुआ है, उस चक्र पर आपको दृष्टि रखनी है। बस इतना सा करिए। किसी मंत्र की आवश्यकता नहीं, किसी भी चीज़ की आवश्यकता नहीं, बस निरंतर उसी पर दृष्टि रखिए। श्वास अंदर गई, बाहर आई, फिर अंदर गई, फिर बाहर आई, बस चलने दीजिए। और आप पाएँगे एक दिन अचानक कि घटना घटित हो गई। आपके भीतर की जो शांति थी मुखर हो गई, आपके भीतर कुछ घटित हो गया। एक विचार शून्यता, एक मौन आपके अंदर उतर गया। बस वही क्षण ध्यान के हैं जिसमें आप स्वयं का भी विस्मरण कर देते हैं, आप पाते हैं कि स्वयं का भी विस्मरण हो गया। लेकिन इस चीज़ को कभी भी आप किसी ऐसे प्रमाद से मत जोड़ देना जो प्रमाद आपको स्वयं से दूर कर देते हैं। कुछ लोग नशे की आदतों को भी ध्यान समझ लेते हैं कि उसमें भी हम स्वयं को भूल जाते हैं। ऐसी गलती मत करना। दूसरी चीज़ है, दूसरा जो बात है, सुबह टहलने जाते हो। बहुत लोगों को इस बात में यकीन होता है कि सुबह सुबह टहलना अच्छा होता है, उसका आप उपयोग कर सकते हैं उस टहलने का। कभी भीड़ में मत जाइए, लोगों के झुंड में मत जाइए। एक साथ दस बीस लोग घूम रहे हैं, सुबह पार्क में टहलने जा रहे हैं, हँसी मजाक हो रहा है, इधर उधर की बातें हो रही हैं, फिर बैठकर किसी बेंच पर लंबी लंबी श्वासें ले ली, अनुलोम विलोम कर लिया, सूर्य प्रणाम कर लिया और जोर जोर से ठहाके ला के हंस लिए। व्यायाम है, ध्यान से इसे मत जोड़ देना कभी भी। अगर इसमें उतरना है इस माध्यम से है रास्ता, बस अकेली पगडंडी पर चले जाना।
कोई साथ ना हो। कहीं ऐसी जगह जहाँ कोई कोलाहल ना हो सुबह का, सुबह के समय चले जाना। कोई कोलाहल ना हो, कोई कोई भीड़ ना हो, बस यूँ ही चलते रहना। दृष्टि नीचे की तरफ़, केवल कदमों को देखना, केवल कदमों पर दृष्टि केंद्रित करना, बायां कदम, दायां कदम, आगे आगे आगे, सिर्फ़ उसी पर अपना पूरा एकाग्रता, पूरी ध्यान उसी पर केंद्रित कर देना। एक दिन पाओगे ध्यान घटित हो गया, विचार शून्यता अंदर उतर गई, परमात्मा की दस्तक भी हो गई। कभी बिस्तर में लेटे हो, रात को नींद खुल गई, देखा सभी लोग सोए हुए हैं, आवाज भी बहुत नहीं है, कोई ध्वनि नहीं है, चारों ओर सन्नाटा है, रात का सन्नाटा बिखरा हुआ है, सभी परिवार के लोग सोए हुए हैं, लेकिन अगर तुम्हारी नींद खुल जाए तो उठ जाना, वहीं बैठ जाना बिस्तर में, वहीं बैठकर मौन बिल्कुल शांत होकर उस रात के सन्नाटे पर जो कानों में आपके में सन्नाटे का स्वर आ रहा है उसी पर केंद्रित हो जाना। किसी माला की, की जरूरत नहीं है, किसी ध्यान की जरूरत नहीं, किसी नाम जप की जरूरत नहीं है। दूसरे का कोई उपस्थित होना उसमें बिल्कुल जरूरी नहीं कि दूसरा कोई विचार भी उपस्थित हो, क्योंकि विचार शून्यता ही तो ध्यान है। आप जिस ध्यान की बात करते हैं वो ध्यान नहीं है। आप ऐसे कर लेना, लेकिन अब ये मत करना कि अलार्म लगाकर रात को दो बजे उठ गए, तीन बजे उठ गए कि अब तो ध्यान करना है। ये किया जबरदस्ती थोड़ी होती है। ध्यान कोई ऐसी चीज नहीं जिसे जबरदस्ती आप ला सकें। आप बैठ सकते हैं, खाली होकर बैठ सकते हैं, प्रतीक्षा कर सकते हैं। जिनमें प्रतीक्षा की आदत नहीं है, जिनका चित्त अधीर है, जिनका मन अधीर है, वे कभी ध्यान की बात न सोचें। और भी रास्ते हैं परमात्मा तक पहुँचने के, और भी रास्ते हैं ईश्वर तक पहुँचने के, और भी क्रियाकलाप हो सकते हैं, मंत्र हो सकता है, जप नाम जप हो सकता है, और भी चीजें हैं, मैं बताता हूं आपको, दीक्षा भी देता हूं, वो सब हो सकते हैं। लेकिन अगर हृदय में शांति नहीं है किसी दिन बहुत मन प्रसन्न है, मिलने वाले आए, यार दोस्त आए, यार दोस्तों के बीच में गए, बहुत खुश होकर लौटे, प्रफुल्ल है। आप जानते हैं आप सुखी कब होते हैं? जब आप परमात्मा के निकट होते हैं। आप कहेंगे मैंने तो परमात्मा को स्मरण ही नहीं किया। सुख का नाम ही परमात्मा है। और जब आप दुखी होते तो आप क्या कहते हो? परमात्मा ऐसी कोई चीज नहीं, भगवान है ही नहीं। आप सीधे एक ही कटाक्ष करते हो भगवान पर, है ही नहीं वो, वरना दुख नहीं होता। इसका मतलब क्या है कि दुख में आप जब ये कहते हो भगवान नहीं है, इसका मतलब सुख में भगवान है ना, ये बात तो माननी पड़ेगी। तो जब भी कभी आपका हृदय प्रफुल्ल हो, बस बैठ जाना अलग, एकांत बैठ जाना, ऐसे ही बैठे रहना, कुछ मत करना। छत पर बैठे हो एकांत, ऊपर आसमान में देखते रहो, चाहो तो लेट भी सकते हो, मुंडेर पर लेट गए, छत पर लेट गए, ऊपर आसमान में देख रहे, लगातार बिना पलक झपकाए देखते रहो, देखते रहो, देखते रहो। कुछ क्षणों बाद आपको अनुभव होगा कि पूरा आकाश अपनी विराटता के साथ तुम्हारे हृदय में उतर रहा है, और अचानक आप पाओगे कि ध्यान घटित हो गया। तो ध्यान रखिए इस बात का कि जब आप प्रसन्न चित्त हों, सुख के क्षण हों, वहां ध्यान उतर सकता है। ये जो मैंने कुछ बातें आपसे कही हैं इसके विषय में, इनको ध्यान रखें और प्रयत्न करें जो लोग ध्यान में करना चाहते हैं। और अगर इस विषय में मुझसे और अधिक आपको चर्चा करनी है तो आप व्हाट्सएप पर या फ़ोन पर मुझसे बात कर सकते हैं। मैं आपको और भी चीज़ें बताऊंगा इसमें, क्योंकि एक वीडियो इतना ज़्यादा बड़ा नहीं हो सकता कि आपको सारी बातें उसमें बताई जा सकें। फिर भी मैंने प्रयत्न किया है आपके प्रश्नों का उत्तर देने का इस वीडियो के माध्यम से। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं दूसरे किसी विषय के साथ। नमस्कार, शुभ रात्रि।